Hello everyone, I am Avinash Singh Negi. I welcome you to my YouTube channel Live for Physical Education. So today we will discuss about the sport injuries. कौन कौन सी इंजरीज होती हैं जो एथलीट्स को या स्पोर्ट्स पर्सन को हो जाती हैं ड्यूरिंग स्पोर्ट्स एंड गेम्स या कंपटीशन के टाइम पे या ट्रेनिंग के टाइम पे। देखो इंजरीज़ क्या है, पार्ट एंड पार्सल है, मतलब ये होते रहती है प्लेयर्स को, एथलीट्स को, बट उनको हम क्योर कर सकते हैं, उनका प्रिवेंशन कर सकते हैं ताकि हमें कम से कम लगे। तो so we have three type of sports injuries: soft tissue injuries, bone injuries and joint injuries. So today, today we will discuss about the soft tissue injuries only. Uh, Contusion, sprain, strain, abrasion and bruises. ये हमारी क्या है, सॉफ्ट टिश्यू इंजरीज। तो इन किसी दो के ऊपर आज हम डिस्कशन करेंगे। So first we have contusion. देखो कंट्यूजन क्या है, ये इंजरी है। सबसे पहले तो क्या पता होना चाहिए हमें कि ये मसल इंजरी है। हम सॉफ्ट टिश्यू इंजरीज के ऊपर पढ़ रहे हैं तो सॉफ्ट टिश्यू इंजरीज में कंट्यूजन है। कंट्यूजन क्या है, एक ये मसल इंजरी है। हमें ये ध्यान रखना है कंट्यूजन क्या होती है, मसल इंजरी है। ये कैसे हो जाती है, a direct hit with or without any sports equipment can be the cause of contusion. Contusion कैसे हो सकता है, अगर आपके बॉडी पर डायरेक्ट हिट हुआ है, आ, किसी स्पोर्ट्स इक्विपमेंट भी हो सकता है। अगर आप किसी भी गेम्स एंड स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व हैं तो वहाँ पे इक्विपमेंट्स होते हैं, जैसे हॉकी में हॉकी लग जाती है, क्रिकेट में बॉल लग जाना, फुटबॉल में स्लाइड करते हुए लग जाना, कुछ भी चीज़ हो सकता है ऐसा, तो उसकी वजह से कंट्यूजन हो सकता है। या फिर कोई माइनर एक्सीडेंट हो जाए या हमारी स्किन में लग जाए, या आप किसी गिर जाते हो या किसी किसी चीज़ के ऊपर आप गिर जाते हो, या ज़मीन पे गिर रहे हो, या फील्ड में गिर रहे हो, या ग्राउंड में गिर रहे हो, या किसी से हिट हो चुका है, जैसे मैंने एग्जांपल दिया था हॉकी से, या फुटबॉल खेल रहे हैं प्लेयर्स को किसी का किक लग गया है, तो ये सारे कॉजेज़ हैं, किसी भी वजह से कंट्यूजन हो सकता है। तो हमें इतना ध्यान रखना है क्या होता है वो मसल इंजरी। कंट्यूजन क्या है, मसल इंजरी। अब ये जो जैसे बॉक्सिंग में, रेसलिंग में, कबड्डी में ये कॉमन है, इनमें लगते रहते हैं। अगर आप कबड्डी की बात करें, रेसलिंग की बात करें, बॉक्सिंग की बात करें, बॉक्सिंग में जब पंच लगता है तो ये जो ऐसे गेम्स हैं यहाँ पे ये कॉमन चीज़ है। अब कंट्यूजन में एक्चुअली होता क्या है, जो ब्लड वेसल्स होती हैं हमारी मसल्स में, वो क्या होती है, टूट जाती हैं, ब्रोकन हो जाती है, और कभी क्या होता है उनसे ब्लीडिंग आना स्टार्ट हो जाता है, और उसकी वजह से क्या होता है, ब्रसेस होने लग जाते हैं। कहने का मतलब क्या है, ब्लड वेसल्स, ब्लड वेसल्स क्या होती है हमारी, ब्लड वेसल्स जो हमारी आर्टरीज होती हैं, वेन्स होती हैं, कैपिलरीज होती हैं, इनमें क्या ये टूट जाती हैं। जब ये टूटेंगी तो इन इनके अंदर से क्या ब्लड आना स्टार्ट हो जाता है, लेकिन ये आपकी स्किन से बाहर नहीं आएगा। जैसे आप ये इमेज देख सकते हैं यहाँ पे, ये जो आपको इमेज दिख रही है, इसमें आप क्या देखोगे, इसमें ब्लड बाहर नहीं आया, बस इसका जो कलर है वो चेंज हो रहा है। तो कंट्यूजन में क्या होता है, जो ब्लड वेसल्स होती है हमारी वो ब्रोक हो जाती है मसल्स के अंदर। जो ब्लड वेसल मैंने अभी आपको बताया कि वेन्स है हमारी, आर्टरीज है, ये ब्रोकन हो जाती हैं। इससे क्या होता है, जो ब्लीडिंग आनी स्टार्ट हो जाती है। जब ब्लीडिंग आनी स्टार्ट होता है, कभी कभी क्या होता है, उसका कलर चेंज होने लग जाता है, और जिससे क्या होता है, ब्रसेस होने लगते हैं। जो ब्रसेस हमारी, ये भी एक इंजरी है, अभी हम आगे इसको पढ़ेंगे। तो ये क्या होता है, कंट्यूजन होता है। हमें कंट्यूजन में ये ध्यान रखना है कि जो Contusion है उसमें ब्लड बाहर नहीं आएगा, वो स्किन के अंदर ही रहता है, जैसे आपको एक, ये इमेज में दिख भी रहा होगा। Collection of blood outside of a vessel, जो हमारी ब्लड वेसल्स होती हैं, आर्टरीज, वेन, इनके बाहर ब्लड वेसल, ब्लड आने लग जाता है। जैसे यहाँ पे लिखा भी है collection of blood outside of a vessel, तो जो हमारी ब्लड वेसल्स होती हैं, आर्टरीज होती हैं, इनके बाहर ब्लड आता है लेकिन स्किन से बाहर नहीं आएगा। तो उस इंजरी को हम लोग क्या बोलते हैं, Contusion बोलते हैं। ये मसल इंजरी होती है, ठीक है, किसी भी चीज़ से लग सकती है। आप जब गिर जाते हो ग्राउंड पे या फील्ड पे या किसी इक्विपमेंट से आपको लगा है, हॉकी स्टिक हो गया या पंच पड़ गया बॉक्सिंग में, किसी भी चीज़ ये इसका रीज़न हो सकता है। तो ये क्या है आपका Contusion. देन जो नेक्स्ट इंजरी है वो है हमारी strain, S T R A I N, strain इसको हम बोलते हैं। स्ट्रेन भी क्या है, एक मसल इंजरी है। क्या है ये, मसल इंजरी है strain. It is cause by twisting और पुलिंग ऑफ मसल टेंडन। जब आपका जो मसल टेंडन है वो अगर ट्विस्ट हो जाता है या टीयर हो जाता है या पुल हो जाता है, खिंच जाता है, स्ट्रेच हो जाता है या फट जाता है, जिसे हम टीयर बोल रहे हैं, तो उसको हम क्या बोलेंगे, strain. A tear in a liga, a tear in a muscle और tendon is known as strain. देखो स्ट्रेन क्या है हमारा, एक टेंडन से रिलेटेड है। अब सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि टेंडन होते क्या हैं। देखो यहाँ पे रेड, जो रेड, रेड कलर में यहाँ पे लिखा है यहाँ पे tendon, it is a fibrous connective tissue which attaches muscle to bone. Actually जो टेंडन होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है किस चीज़ के लिए, मसल को जो बोन के साथ जोड़ के रखता है वो क्या होता है, टेंडन होता है। अगर टेंडन हमारा टूट जाता है या स्ट्रेच हो जाता है या पुल हो जाता है या ट्विस्ट हो जाता है तो हमें कौन सी इंजरी होती है, strain. S T, T for train और टी फॉर टेंडन। तो इससे भी आप ध्यान रख सकते हो, टेंडन में भी टी आता है और स्ट्रेन में भी टी आता है। तो अगर टेंडन क्या होते हैं, जो मसल्स को बोन के साथ कनेक्ट करके रखता है वो कनेक्टिव टिश्यू है बेसिकली। तो अगर वो टीयर हो जाता है तो वहाँ से जो बोन के साथ मसल्स है वो आपका हट जाएगा, तो उसी को हम लोग बोलते हैं टीयर इन अ टेंडन या स्ट्रेच या पुल या ट्विस्ट। यहाँ पे इमेजेस में आपको देख सकते हैं, यहाँ पे लास्ट इमेज यहाँ पे आप देख सकते हो, इस इमेज में आप देख सकते हो यहाँ पे, और यहाँ पे मसल्स टेंडन आपको दिख रहा होगा। इधर भी देखो यहाँ पे मसल्स यहाँ पे टीयर हो गया है, ठीक है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट इमेजेस हैं, यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। अब स्ट्रेन क्या है, एक इंजरी है जो मसल या टेंडन में होती है, जो अगर म-, हमारे मसल्स या टेंडन से या पुल हो जाते हैं, ट्विस्ट हो जाते हैं, टीयर हो जाते हैं। अगर ये क्यों होते हैं, अगर आप उसका ज़्यादा ओवर यूज़ कर रहे हो, किसी बॉडी पार्ट हमारा ऐसा होता है कि हम उसका ज़्यादा ओवर यूज़ करने लगते हैं तो प्रेशर बहुत पड़ता है टेंडन्स पे, जिससे क्या होता है टेंडन टूटने का डर होता है, जिससे इंजरी या स्ट्रेन होती है हमें। या आप ज़्यादा स्ट्रेचिंग कर रहे हो या ज़्यादा उस फोर्स उस मसल पे पड़ रहा है तो, तो भी इंजरी हो जाती है। अब इसकी जो depending on the severity of injury strain में भी simple over stretch of muscles और टेंडन, डिपेंड करता है सीवियरिटी पे, इंजरी की कितनी सीवियरिटी है स्ट्रेन भी उतना ही सीवियर होगा, वो ज़्यादा हार्ड भी हो सकता है, एक थोड़ा नॉर्मल भी हो सकता है। तो उसको ठीक करने का तरीके होते हैं, बहुत सारे तरीके होते हैं। अब यहाँ पे कॉजेज देख लेते हैं हम लोग। अभी strain can occur suddenly और डेवलप स्लोली ओवर टाइम।
Causes it includes lifting of heavy objects, running, jumping, throwing etcetera. जब आप कोई ज़्यादा हैवी चीज़ उठा ले तो सडन, जैसे जिम में आपने हैवी वेट उठा लिया तो आपके मसल्स ये स्ट्रेन में पुल हो जाएगा, या स्ट्रेच हो जाएगा। या अगर आप रनिंग कर रहे हो काफ़ी टाइम से मसल्स पे ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है, या सडनली आप एक हाइट से आप सडनली आपने जंप करी है, या कोई आपने हैवी चीज़ को आपने थ्रो करा है, तो बहुत सारे रीज़न इसके हैं, तो कुछ भी इसमें से हो सकता है। तो इसका डायरेक्टली जो इम्पैक्ट पड़ेगा आपके कहाँ पड़ेगा, टेंडन्स पे। टेंडन और मसल ब्रेक हो गए तो आपको स्ट्रेन की प्रॉब्लम होने लग जाएगी। प्रिवेंशन क्या है इनका, कि आप रेगुलर स्ट्रेचिंग करते रहिए। आप कोई भी एक्टिविटी करते हो या कोई भी कंपटीशन में पार्ट ले रहे हो तो आपको रेगुलर स्ट्रेचिंग करनी है, स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस करनी है जिसमें आपकी मसल्स को थोड़ा स्ट्रेंथ मिले, या किसी भी हम गेम्स एंड स्पोर्ट्स की हम बात कर रहे हैं। और अगर आप इसके ट्रीटमेंट की बात करते हो तो आपको जब भी ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है स्ट्रेन से तो आप आई आइस पैक का यूज़ कर सकते हो, जो आइस है आप उसका यूज़ कर सकते हो, जहाँ पे आपकी मसल्स में स्ट्रेन हुआ है वहाँ पे आप आइस लगा सकते हो। उसके बाद आप रेस्ट करो, आइस लगाओ, कंप्रेशन एंड एलिवेशन। कंप्रेशन मतलब उसमें जो प्रेशर हम लोग लगाते हैं, और एलिवेशन मतलब उस बॉडी पार्ट को उठाना जहाँ पे आपका इंजरी इंजर्ड पार्ट है, या आपके सपोज आपके लेग में इंजर्ड है तो उसको एलिवेट करना, उठाना वहाँ से थोड़ा उसको ऊपर लेवल तक ले जाना। आपने देखा भी होगा जैसे हॉस्पिटल्स में किसी का पैर फ्रैक्चर होता है तो डॉक्टर उसको बिल्कुल थोड़ा ऊपर लेवल तक रखते हैं, उसके पैर को हाइट पे रखते हैं। तो ये सब चीज़ें इसमें होती हैं। तो आपको बस इतना ध्यान रखना है कि स्ट्रेन किसकी वजह से होता है, या मसल या टेंडन में कोई टेयर या पुल हो जाए या ट्विस्ट हो जाए तो उसको हम स्ट्रेन बोलते हैं। कैसे हो सकता है ये, जब ओवर स्ट्रेचिंग हो जाए या ज़्यादा ही फोर्स किसी मसल्स पे पड़ जाए तो ये हो सकती है। तो आपको बस इतना ध्यान रखना है स्ट्रेन क्या होता है। तो आपके इमेजेस हैं, इमेजेस में आपको थोड़ा और बहुत क्लियर हो जाएगा कैसे ये जो नीचे इमेजेस में बोन और टेंडन आपको साफ साफ दिखाई देगा कि कैसे ये अटैच हैं एक दूसरे से। तो टेंडन वो होता है कनेक्टिव फाइबरस टिश्यू जो मसल्स को बोन के साथ अटैच करके रखता है, उसको हम क्या बोलते हैं, टेंडन बोलते हैं। मसल्स को बोन के साथ। एग्जाम में ये भी आ सकता है कि टेंडन क्या होता है, ये स्ट्रेन किसकी वजह से होता है, टेंडन की वजह से होता है, लिगामेंट की वजह से होता है। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो the answer will be tendon.